इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ lightroom के कुछ न्यू फीचर जो अभी lightroom ने इंट्रोड्यूस करे हैं अपनी मोबाइल एप्लीकेशन में as well as PC application में। तो जो हमको lightroom mobile है उसका लेटेस्ट वर्जन हमको जो देखने को मिलता है वो है lightroom 6.0 एंड जो हमारा पीसी वर्जन है वो है lightroom 10.0। तो विदाउट एनी फर्दर डिले हम वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, सबसे पहले मैं अपना lightroom mobile ओपन कर लेता हूँ एंड आपको फीचर दिखाता हूँ। सो सबसे पहले मैं एक इमेज ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहला फीचर थर्ड आपका टैब होता था यहाँ से, जिसमें इफ जो हमारा इफेक्ट्स टैब है जहाँ से हम टेक्सचर एंड क्लैरिटी अपनी इमेज की सेट करते हैं, वहाँ पे आपको यहाँ पे एक ऊपर यहाँ पे एक टैब देखने को मिलता था कॉल्ड स्प्लिट टोनिंग, तो वो यहाँ से रिमूव हो चुका है। अब ऐसा नहीं है वो रिमूव हो चुका है, बट उसकी जगह उसी का एक इम्प्रूव्ड वर्जन हमको जो हमारा कलर टैब है उसी में देखने को मिलता है। जैसे आपको यहाँ पे तीन जो सर्कल वाला टैब दिख रहा है यहाँ पे ऊपर, इसी में आपको इसका एक इम्प्रूव वर्जन मिलता है जिसको हम कहते हैं कलर ग्रेडिंग। तो बेसिकली अब इसमें है क्या, अगर आप स्प्लिट टोनिंग में आप पहले देखते थे आप हाईलाइट्स एंड शेडोज़ को टोन दे सकते थे, बट इसमें आपको तीनों shadows and mid tones and highlights तीनों की आपको कलर व्हील देखने को मिल जाते हैं। एंड हाँ, कलर व्हील आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, बट जो आपका स्प्लिट टोन था उसमें आपको एक कलर रेक्टेंगल देखने को मिलता था। पर्सनली मुझे ये कलर व्हील ज़्यादा अच्छा लुक देते हैं देखने में। और उसके बाद आपको एक ओवरऑल टैब भी देखने को मिल जाता है, जिससे आप अगर आप चेंज करोगे तो आपकी इमेज में ओवरऑल जो कलर है वो तीनों में अप्लाई हो जाएगा, whether it's highlight, shadows and mid tones. तो इसको मैं एक बार यहाँ से रीसेट कर देता हूँ। एंड इवन अगर आप यहाँ पर देखोगे, अगर आप मैं शेडोज़ में जाके, अगर मैं शेडोज़ में फॉर एग्जांपल मैं ब्लू कलर थोड़ा ऐड कर देता हूँ, तो आप इसको यहाँ से इसकी लूमिनेंस भी आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हो शेडोज़ की, कि आपको ब्लू टोन जो है वो थोड़ा ब्राइट चाहिए, जो है थोड़ा डार्क चाहिए। और यहीं से आप इसकी ब्लेंडिंग भी, ब्लेंड जैसे कि आप ज़्यादा आपको टोन चाहिए वो एकदम ब्लेंड हो जाए आपकी उसमें इमेज में, या फिर बैलेंस आप देख सकते हो कि शेडोज़ और हाइलाइट्स का बैलेंस यहाँ से। सो नेक्स्ट फीचर अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आपको एक वर्जन, आपको एक टूल देखने को मिलता है जो कि इससे एक पुराने वर्जन में हमको देखने को मिल गया था, यही वर्जन, जिसमें आप अपनी इमेज के डिफरेंट डिफरेंट वर्जन आप क्रिएट कर सकते हो। जैसे अगर आप इमेज में ब्लैक एंड वाइट में करते हो या किसी और टाइप में आप एडिट करते हो तो आप उसके डिफरेंट वर्जन बना सकते हैं यहाँ से, जैसे मैं आपको करके दिखा देता हूँ एक बार। तो फॉर एग्जांपल मैं इसका कलर टैब में जाके सैचुरेशन एकदम माइनस कर देता हूँ, तो अब ये मेरी फ़ोटो एकदम ब्लैक एंड वाइट में हो चुकी है। तो अब मैं अगर वर्जन टूल्स में जाके, तो अब मैं इसका क्रिएट वर्जन करके अब मैं इसको नाम भी देख सकता हूँ ब्लैक, तो मैं इसको भी शॉर्ट में कर देता हूँ बी डब्ल्यू।
ब्लैक एंड वाइट, तो मैं इसको यहाँ से एक न्यू वर्जन बनाया, तो देखते हो आप लिस्ट में ऐड हो चुका है। तो इसमें हमको एक नई चीज़ जो देखने को मिली है वर्जन टूल में, तो आप ऊपर देख रहे होंगे नेम्ड और यहाँ से ऑटो। तो ऑटो में क्या है, आपका सॉफ्टवेयर खुद डिसाइड करेगा कि उसको कब वर्जन बनाने, मतलब जब भी उसको इमेज में कुछ नया चेंज देखने को मिलेगा तो वो ऑटोमेटिकली आपका एक न्यू वर्जन क्रिएट कर देगा इमेज का, तो जिससे आप बाद में जाके किसी भी वर्जन में अपनी इमेज को दोबारा ला सकते हैं। थर्ड ऑप्शन है, जैसा कि अब ये इमेज है एंड अगर आपको इस पर कॉपीराइट अपना वाटर मार्क लगाते हैं या कुछ कॉपीराइट टेक्स्ट लिखते हैं तो आप यहाँ से पहले जाकर आप एक्सपोर्ट एज में जाएंगे। पहले वर्जन में क्या होता था, आप सिर्फ जो, जो वाटर मार्क है आप सिर्फ टेक्स्ट वाटर मार्क लगा सकते थे, बट अब अगर आप यहाँ पे देखें इंक्लूड वाटर मार्क जैसे मैंने ऑन कर रखा है, तो अगर मैं कस्टमाइज में जाके आपको दिखाऊं तो आपको यहाँ पे text and as well as आपको एक ग्राफिक का भी ऑप्शन मिलेगा, जिससे आप अपना लोगो भी लगा सकते हैं। कोई भी अगर आप लोगो अपना लगाना चाहें इमेज में, यहाँ से आप उसका अपना साइज़ देख सकते हैं, ओपेसिटी उसकी देख सकते हैं, इवन आप उसका horizontal offset and vertical offset भी आप सेट कर सकते हैं। तो ये हमारा थर्ड चेंज था। अब आप अपनी इमेजेस में अपना लोगो या ग्राफिक कोई ऐड कर सकते हैं। फोर्थ फीचर जो है हमारे पास वो है लेंस प्रोफाइल करेक्शन में। तो लेंस प्रोफाइल करेक्शन में जैसा कि आपको कुछ कैमरा के मॉडल्स देखने को मिल जाते हैं, तो इसमें जो कैमरा मॉडल्स की जो लिस्ट है वो एकदम अपडेट कर दी गई है। मतलब आपको न्यू कैमरास भी यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, इवन न्यू लेंसेज भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आपकी फ़ोटो में थोड़ी डिस्टॉर्शन है या फिर विनिएट है तो आप उसको रिमूव कर सकते हैं अपना लेंस और कैमरा सेलेक्ट करके यहाँ से। एंड जो फिफ्थ चेंज है वो कोई विजुअल चेंज नहीं है, but as Lightroom mobile claims कि इसमें थोड़े परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट्स किए गए हैं, जिससे आपका editing एक्सपीरियंस है वो और भी ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगा एंड बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा।
सो, ये थे कुछ lightroom mobile के न्यू फीचर्स। तो अब मैं आपको बताता हूँ पीसी lightroom पीसी के न्यू फीचर पर। उससे पहले अगर आपको lightroom का प्रीमियम वर्जन चाहिए इन फ्री तो you can join my Telegram channel, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको मैं वहाँ पे फ्री में आपको प्रोवाइड कर दूंगा lightroom का प्रीमियम वर्जन। तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ अपनी पीसी की स्क्रीन में एंड आपको दिखाता हूँ lightroom पीसी के न्यू फीचर्स।
तो सबसे पहला फीचर जैसा कि मैंने आपको फ़ोन में ही बताया कलर ग्रेडिंग, तो इसमें भी आपको सेम कलर ग्रेडिंग के कलर व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। अब क्योंकि बड़ी स्क्रीन है तो इसलिए आपको एक ही स्क्रीन पे तीनों कलर व्हील्स देखने को मिल जाते हैं इसमें। बट आप इसमें फ़ोन, फ़ोन की तरह ही इसको सिंगल भी आप इसको देख सकते हैं जैसे फ़ोन में आप देख रहे थे। एंड द सेकेंड चेंज हमारा जो है वो है latest camera and lens profile. जैसा कि आपको मैंने फ़ोन में ही बताया, तो अगर आप यहाँ से जाके एनेबल प्रोफाइल करेक्शन में जाके अपनी ब्रांड सेलेक्ट कर लीजिए। अब अगर आपको
फ़ोटो को थोड़ा एडजस्ट करना है अपना कैमरा और लेंस के हिसाब से। एंड नेक्स्ट फीचर वो है परफॉर्मेंस। तो जैसा कि अगर मैं एडजस्टमेंट ब्रश में जाता हूँ एंड एडजस्टमेंट ब्रश में अपना मैं पेंट करता हूँ, सो पुराने वर्जन में मैंने नोट किया था इसमें कुछ लिटिल बिट थोड़ा लैग होता था, बट इस वर्जन में मेरे को एकदम स्मूथ देखने को मिल रहा है। अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये एडजस्टमेंट ब्रश में ही परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट हुई है, और भी जगह हुई होगी, बट मुझे सबसे ज़्यादा यहाँ पे परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट लग रही है। तो अगर हम नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो हमारा नेक्स्ट अपडेट है टीदर व्यू। तो टीदर व्यू में आपको होता क्या है, टीदर व्यू सबसे पहले आपको बता देता हूँ। तो टीदर व्यू है क्या आपका, एक आपकी कैमरा में टीदर केबल आती है जिसको आप कैम जिससे आप कैमरा को अपने पीसी या लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर सकते हैं एंड अपनी लाइव व्यू डिस्प्ले आप कैमरा वो अपने लैपटॉप या पीसी पे देख सकते हैं। एंड इवन आप उसका अपर्चर एंड सभी सेटिंग भी चेंज कर सकते हैं अपने पीसी से ही। तो ये उसलिए है बेसिक, जैसे अगर आप स्टूडियोज़ में अगर आप शूट करते हैं एंड अगर आपको छोटी स्क्रीन में देख के शूट करना पसंद नहीं है तो आप अपने लैपटॉप को कनेक्ट कर सकते हैं अपने कैमरा से, जिससे आप फोटो जो आप कैप्चर कर रहे हैं वो आपको बड़ी एक डिस्प्ले पे दिख जाएगी। एंड अगर आपको करना है तो फाइल में जाके आपको जाना है यहाँ से tether capture and start tether capture. तो अभी तो मेरे पास बेसिकली टीदर कैप्चर केबल नहीं है, वरना आपको पूरा मैं करके दिखाता। बट इसमें जो चेंज है वो जो कैनन के न्यू कैमरा मॉडल्स है या और कंपनी के न्यू मॉडल्स हैं वो सारे ऐड कर दिए गए हैं। नेक्स्ट चेंज जो लास्ट है वो है एनहांस्ड जूम। तो अगर आप अपने विंडोज़ में कंट्रोल एंड अपने मैक में कमांड की प्रेस करेंगे तो आप अपना देखेंगे कर्सर जो है वो ऐसा कुछ चेंज हो गया है, जैसे हमारा फोटोशॉप में क्विक सिलेक्शन मार्की टूल होता है तो उस टाइप से हमारा जो कर्सर का है वो डिज़ाइन बन गया है। तो अगर हम मैं इसको किसी भी एरिया को सिलेक्ट करता हूँ फ़ोटो में तो वो उतना ही मेरे को जूम कर देगा। एंड आप यहाँ पे नेविगेटर में जाके देख भी सकते हो जितना मैंने सिलेक्ट करा है तो नेविगेटर के हिसाब से 48.8% जूम है।
तो ये थे कुछ amazing Lightroom mobile and Lightroom PC के फीचर्स। तो अब आप अपना काम कीजिए, like share and subscribe, and you can also tell me in comments कि आप और क्या-क्या कंटेंट देखना चाहेंगे। एंड मैं अपना काम करता हूँ नेक्स्ट वीडियो की preparation, and see you in the next video. Bye bye.